Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fitness App के बारे में और योगा ऐप के बारे में। तो हम fitness App को क्रिएट करने वाले हैं हमारे ट्यूटोरियल में। तो हमारे चैनल पे नियर अबाउट 15 टू 20 वीडियोस आने वाले हैं जिसमें हम क्लियरली fitness App को क्रिएट करने वाले हैं। ओके, एक एक एक्टिविटी को हम परफॉर्म करेंगे एंड कम्प्लीटली हम fitness App को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको fitness App का जो भी इंटरफेस होता है वो सबसे पहले आपको शो करके दिखा देता हूँ। तो आपको ये जो दिखाई दे रहा होगा मोबाइल स्क्रीन में, ठीक है, यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है डेमो योगा, मैं इसको सबसे पहले क्लिक कर देता हूँ क्योंकि जो भी हमारा योगा ऐप है इसको ही हमें क्रिएट करना है। ओके, तो जैसे मैं डेमो योगा पे क्लिक करूँगा तो हमारे सामने जो भी स्प्लैश स्क्रीन रहेगी वो आपके सामने शो हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे योगा ऐप शो हो रहा है। जैसे स्प्लैश स्क्रीन एंड हो जाएंगे आपके सामने जो भी मेन एक्टिविटी रहेगा उसकी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे थ्री एक्टिविटी दिखाई दे रही होगी, एक बिफोर एज 18, एक आफ्टर एज 18, एक न्यूट्रिशन और टिप्स, और नीचे आप देख सकते हो टेस्ट ऐड है जो कि नेटिव एड्स इंप्लीमेंट है। ओके, तो सबसे पहले हम बिफोर एज 18 पे क्लिक करेंगे। अभी मैं सबसे पहले आपको क्लियर कर देता हूँ बिफोर एज 18 ये किसके लिए सेक्शन है। जो भी एज 18 के नीचे है उनके लिए बिफोर एज 18 का सेक्शन है। मीन्स अगर कोई यूजर 16 ईयर का है तो वो बिफोर एज 18 पे क्लिक करेगा। ओके, अगर आफ्टर एज 18 मीन्स क्या है, जो भी यूजर 18 के अबो है उनके लिए सेक्शन है। ओके, तो मैं अभी आपको बिफोर एज 18 पे क्लिक करके बता देता हूँ। जैसे बिफोर एज 18 पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक्टिविटी ओपन हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे योगा दिखाई दे रहे होंगे। तो जो भी यूज़र आएगा तो सबसे पहले कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करने के लिए वो क्लिक करेगा। तो मैं आपको क्लिक करके बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल माउंटेन क्लाइंबर पे मैं क्लिक करके बताता हूँ। जैसे हम माउंटेन क्लाइंबर पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो जो भी एक्टिविटी होती है वो यहाँ पे शो हो रही है कि जो भी यूज़र रहेगा वो इजीली उस एक्टिविटी को परफॉर्म कर सके। एंड आपको ये जो नीचे दिखाई दे रहा है टाइमर भी शो हो रहा होगा, आप देख सकते हो 1 मिनट का। तो जैसे मैं स्टार्ट बटन पे क्लिक करूँगा तो ये टाइमर शो होने लग जाएगा। तो मैं आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करके बताता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे टाइमर अभी हो रहा है 54, 53। तो आप देख सकते हो ऐसा 1 मिनट तक ये परफॉर्म होते जाएगा। यहाँ पे जो नीचे दिखाई दे रहा है स्टार्ट बटन के नीचे how to do this, how to do this means क्या है, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है। जो भी हमारी माउंटेन क्लाइंबर ये एक्टिविटी है इसके नीचे हमें इस एक्टिविटी को कैसे परफॉर्म करना है ये स्टेप वाइज यहाँ पे डिस्क्राइब किया। जैसे step 1 start in the push up position. Okay, तो एक एक अच्छे से यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया है। जो भी हमारी एक्टिविटी रहेगी सभी के यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। अभी हम इसको बैक करके देखते हैं। ओके, जैसे हम इसको बैक करेंगे तो हमारे सामने इंटरेस्टियल एड शो होने लग जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी इंटरेस्टियल एड शो हो रही है। अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो अभी हम इस एक्टिविटी में आ चुके हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगेन यहाँ पे काफ़ी सारे interstitial ad, test ad, banner ad देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे इस एक्टिविटी में आप देख सकते हो जैसी हमारी दो एक्टिविटी खत्म होती है, यहाँ पे आपको बैनर ऐड देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे आपको नेटिव एड्स देखने के लिए मिल जाएगा एंड नीचे आप बैनर एड्स देख सकते हो। ओके, अभी हम अगेन कोई भी एक्टिविटी पे क्लिक करके देखते हैं, जैसे लेग रेज। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो सेम यहाँ पे लेग रेज का जो भी एक्टिविटी रहेगा वो परफॉर्म होगा, नीचे उसका टाइमर शो होगा वन मिनट का एंड जैसे हम स्टार्ट करेंगे तो हमारा जो भी टाइमर रहेगा वो परफॉर्म होने लग जाएगा। अभी मैं पॉज बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो आप देख सकते हो अभी टाइमर रुक चुका है। And same how to do this mean जो भी हमारा लेग रेज रहेगा उसको कैसे परफॉर्म करना है उसकी स्टेप यहाँ पे दी रहेगी। ओके, मैं अभी क्या करता हूँ तो बैक बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं बैक बटन पे क्लिक करूंगा तो सेम इंटरेस्टियल एड शो होने लग जाएगी। तो आई होप गाइस अभी आपको समझ में होगा कि जो भी बिफोर एज एटीन के लिए रहेगा उस एक्टिविटी हमारी कैसे परफॉर्म होगी। ओके, तो मैं भी बैक बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं बैक बटन पे क्लिक कर देता हूँ जो भी हमारी मेन एक्टिविटी रहेगी उसमें हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो बिफोर एज एटीन के लिए नीचे आपको आफ्टर एज एटीन का फंक्शन दिखाई दे रहा होगा। तो मैं भी आपको आफ्टर एज एटीन पे क्लिक करके बता देता हूँ कि इसका इंटरफेस कैसा रहेगा। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे योगा ऐप शो हो रहा है एंड नीचे bicycle crunches, leg raise, alternative hill, जो भी आफ्टर एज एटीन के लिए योगा चाहिए वो यहाँ पे शो हो रहा है एंड यहाँ पे भी बैनर एड्स यहाँ पे यहाँ पे भी शो हो रहा है। तो अभी मैं आपको लेग रेस पे क्लिक करके बताता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी सेम यहाँ पे ऊपर योगा शो होगा, जो भी गिफ्ट इमेज रहेगी मीन्स जो भी यूजर को योगा परफॉर्म करना रहेगा वो यहाँ पे शो होने लग जाएगा। एंड नीचे यहाँ पे आपको टाइमर दिखाई दे रहा होगा सेम वन मिनट का। जैसे कोई यूजर स्टार्ट पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे टाइमर शो होने लग जाएगा। मैं अभी पॉज पे क्लिक कर देता हूँ। पॉज पे क्लिक होने के बाद आप नीचे देख सकते हो how to do this. Okay, means यहाँ पे जो भी लेग रेजर रहेगा या फिर बेसिक क्रंचेस रहेगा, जो भी योगा रहेगा उसका सेम यहाँ पे भी डिस्क्रिप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आई होप गाइस अभी आपको ये भी समझ में आओगा आफ्टर एज एटीन का कैसा रहेगा। तो यहाँ पे हमें टेस्ट एड शो हो रही है, तो मैं इसको सबसे पहले क्लोज कर देता हूँ टेस्ट एड्स को। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे सेम यहाँ पे native ads and banner ads देखने के लिए मिल रही है। अभी मैं बैक पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम बैक पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो अभी मेन एक्टिविटी में हम रिडायरेक्ट हो चुके हैं। तो अभी हमने ये तो समझ लिया कि बिफोर एज एटीन के लिए एंड आफ्टर एज एटीन के लिए इंटरफेस कैसा होगा। अभी हम न्यूट्रिशन और टिप्स के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो न्यूट्रिशन और टिप्स ये फंक्शन किस लिए, तो कोई भी जो भी यूजर योगा परफॉर्म कर रहेगा उसके लिए जो भी डाइट रहेगा तो वो मेंटेन करने के लिए हमारा न्यूट्रिशन और टिप्स का ये फंक्शन हमने दिए। जैसे हम इस पर क्लिक कर देते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऊपर शो हो रहा है टिप्स एंड डाइट, मीन्स हमें यहाँ पे कुछ टिप्स दिए एंड जो भी उसका डाइट प्लान रहेगा योगा करने के बाद यहाँ पे उसको शो हो जाएगा। तो अभी मैं क्या कर देता हूँ, किस पे भी मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम बिल्ड फॉर मसल पे क्लिक कर देते हैं।
जैसे हम बिल्ड फॉर मसल पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे हेडिंग भी आ चुकी है एंड यहाँ पे एक एक डिस्क्रिप्शन दिया है कि हमें मसल बिल्ड करने के लिए हमें क्या क्या वर्क करना चाहिए एंड क्या क्या ईट करना चाहिए। एंड यहाँ पे नीचे आपको टेस्ट ऐड भी शो हो रही होगी जो कि बैनर एड्स है। जो भी रीड करेगा उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जो भी यूजर रहेगा आप देख सकते हो नीचे अच्छे से बैनर एड शो भी हो रहा है एंड वो अच्छे से केयरफुली रीड भी कर सकता है। अभी मैं क्या करता हूँ तो बैक बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं बैक बटन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे इंटरेस्टियल एड शो हो रही है। तो अभी मैं क्या कर देता हूँ, इसको क्लोज कर देता हूँ। आपको I hope अभी समझ में आओगा कि टिप्स एंड डाइट का कैसा रहेगा। एंड यहाँ पे अच्छे खासे टेस्ट एड अच्छे से इंप्लीमेंट हमने कर दिए जो कि बैनर एड्स है, इंटरेस्टियल एड्स है। तो अगेन मैं आपको कोई भी ओपन करके बता देता हूँ। जैसे मैं जंप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम जंप पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो jump training also known as a plyometrics, यहाँ पे अच्छे खासे से इसको इंप्लीमेंट कर दिया। मीन्स यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगी। नीचे आपको again interested sorry banner ads आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। जैसे हम इसको क्लोज करेंगे तो अगेन हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे टिप्स एंड डाइट के फंक्शन में। ओके, अभी हम क्या करते हैं, अभी हम मेन एक्टिविटी में चले जाते हैं। तो मैं इसको सबसे पहले बैक कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो अभी हम रिडायरेक्ट हो चुके हैं मेन एक्टिविटी में। तो I hope अभी आपको समझ में आओगा कि बिफोर एडिटिंग का हमारा पेज कैसा रहेगा, आफ्टर एडिटिंग का पेज कैसा रहेगा एंड न्यूट्रिशन और टिप्स में क्या रहेगा। एंड आपको ये भी समझ में आओगा कि हमने कहाँ कहाँ टेस्ट एड्स को इंप्लीमेंट किया, नेटिव एड्स को, बैनर एड्स को, इंटरेस्टियल एड्स को। ओके, अभी मैं आपको योगा ऐप जो दिखाई दे रहा है ऊपर, उसके बाजू में एक टूल बार शो हो रहा होगा। अभी हम टूल बार पे क्लिक करके देखते हैं। जैसे हम टूल बार पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे फाइव ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। एक प्राइवेसी पॉलिसी का, एक टर्म्स एंड कंडीशन का, एक रेटस का, एक मोर ऐप्स का एंड एक शेयर का। तो सबसे पहले मैं आपको प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करके बता देता हूँ। जैसे हम प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो भी ऐप्स का प्राइवेसी पॉलिसी पेज रहेगा वो आपके सामने शो होगा। तो आप देख सकते हो प्राइवेसी पॉलिसी का पेज यहाँ पे शो हो रहा है। अभी हम बैक चले जाते हैं हमारे ऐप में एंड अभी हम टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करके देखते हैं। तो टर्म्स एंड कंडीशन में क्या रहेगा, जो भी हमारा पेज रहेगा टर्म्स एंड कंडीशन का ऐप्स का, वो शो होने लग जाएगा। अगेन हम ऐप में चले जाते हैं एंड अभी हम जो रेटस का ऑप्शन होता है हम इस पे क्लिक करके देखते हैं कि इसमें क्या है। तो रेटस में क्या होता है, जो भी हमारे रेटिंग देना होता है वो रेटस का ऑप्शन होता है। बट अभी यहाँ पे लोडिंग क्यों शो हो रहा है, क्योंकि अभी तक हमारा ऐप जो गूगल प्ले स्टोर पे अपलोड नहीं है, इसलिए यहाँ पे लोडिंग शो हो रहा है। जब हमारा ऐप गूगल प्ले स्टोर पे अपलोड हो जाएगा तो यहाँ पे रेटिंग बार का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अभी अगेन हम चले जाते हैं हमारे डेमो योगा में एंड अभी देखते हैं हम टूल बार में क्लिक करके शेयर पे। जैसे हम शेयर पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पे बहुत सारे सोशल मीडिया का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो जैसे हम शेयर पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो व्हाट्सअप का download with snap to copy to clip, means जो भी सोशल मीडिया का आइकन होता है वो आपको शो होने लग जाएगा। तो अभी फॉर एग्जांपल अभी हम व्हाट्सअप पे करके देखते हैं। जैसे मैं व्हाट्सअप पे क्लिक कर देता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे व्हाट्सअप ओपन हो चुका है। मैं किसी को भी शेयर कर देता हूँ मेरे ऐप को, तो आप देख सकते हो मैं सेंड पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे लिख के भी आ चुका है this is the best app for yoga, by this app you can easily create your flexible body. तो आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से लिखा है एंड नीचे आपको शो होने लग जाएगा जो भी गूगल प्ले स्टोर के लिंक होते हैं। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम प्ले स्टोर में तो चले जाएंगे, बट यहाँ पे लोडिंग शो होगा। लोडिंग इसलिए शो हो रहा है, मैंने आपको पहले ही बताया, क्योंकि अभी तक हमारा ऐप प्ले स्टोर पे अपलोड नहीं है, इसलिए लिंक या फिर रेटस या फिर मोर ऐप्स का क्लिक करेंगे, अभी हमारा सिर्फ लोडिंग ही शो होने लग जाएगा। तो अभी हम चले जाते हैं हमारे ऐप्स में, क्योंकि अभी हमने कम्प्लीटली जो भी टूल बार का होता है अभी हमने कम्प्लीटली एक एक फंक्शन देख लिए, privacy policy, terms and condition, rates, more apps and share. And अभी हमने कम्प्लीटली जो भी योगा ऐप का इंटरफेस होता है वो अभी हमने अच्छे से देख चुके हैं। तो आई होप गाइस अभी आपको पूरा इंटरफेस योगा ऐप का समझ में आया होगा। तो अगर आपको ये इस योगा ऐप को क्रिएट करना है तो हमारे चैनल पे अभी 15 वीडियोस आने वाले हैं, तो आपको इस योगा ऐप को क्रिएट करने के लिए एक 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 वीडियो आपको देखना है एंड अच्छे तरीके से आपको इम्प्लीमेंट करते जाना है। अगर सपोज आपको जल्दी से इस ऐप को क्रिएट करना है तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, क्योंकि अभी तक इस प्ले स्टोर में ऐसा कोई भी ऐप अपलोड नहीं है। एंड ये जो भी कोडिंग का पार्ट है ये सब मैंने ही क्रिएट किया, अभी तक गूगल प्ले कंसोल में ऐसा कोई भी ऐप क्रिएट नहीं है। ओके, तो आप अगर जल्दी मेरे से क्रिएट करते हो एंड गूगल प्ले स्टोर पे अपलोड कर देते हो तो आप यहाँ से अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, उससे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो मैं आपको सबसे पहले इसकी कॉस्ट बता देता हूँ, जो भी योगा ऐप रहेगा, अगर आपको ये ऐप क्रिएट करना है मेरे से तो इसकी कॉस्ट रहेगी 5000। मैं आपको बैनर एड्स, फीचर ग्राफिक्स सभी आपको क्रिएट करके दे दूंगा, जो भी होता है सिर्फ आपको अपलोड करना रहेगा एंड जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी योगा ऐप से रिलेटेड वो मेरी रहेगी। ओके, सिर्फ आपको 5000 में अच्छा खासा ये ऐप मिल जाएगा बिल्ड करके। अगर सपोज आपको इस ऐप का source code चाहिए तो इसकी प्राइस रहेगी 2000। मेरे से आप कांटेक्ट कर सकते हो, एक तो आप इसका source code ले सकते हो या फिर मेरे से आप क्रिएट कर सकते हो। तो आई होप गाइस अभी आपको समझ में आओगा कि इसका इंटरफेस कैसा रहेगा, source code की प्राइस क्या है, अगर आपको कंप्लीट क्रिएट करना है ये ऐप मेरे से तो कितना कॉस्ट रहेगा। ओके, तो बट आपको ये ध्यान में रखना है ऐसा कोई भी गूगल प्ले स्टोर पे ऐप अपलोड नहीं है, क्योंकि ये मैंने खुद से ही coading की है। अगर आप इसको मुझसे जल्दी से बनवाते हो एंड गूगल प्ले स्टोर पे अपलोड कर देते हो, आप यहाँ से अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। तो आई होप गाइस मैंने जो भी चीज़ आपको बताई वो कभी सभी क्लियर हो चुकी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।